आप सभी दोस्तों का वाइंडिंग अप की इस फर्दर क्लास में स्वागत करता हूँ। आज के इस सेशन में बच्चों हम शुरुआत करेंगे मोड्स ऑफ वाइंडिंग अप और कॉन्ट्रीब्यूटरी करेंगे, list A and list B of contributories करेंगे और ये सब बातें हम आज के सेशन में करने वाले हैं। और वाइंडिंग अप के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास है, इसमें वाइंडिंग अप का बहुत बड़ा कंसेप्ट आप समझोगे, यहाँ से वाइंडिंग अप की शुरुआत होती है। चलिए हम करेंगे मोड्स ऑफ वाइंडिंग अप। सबसे पहले शुरुआत करते हैं मोड्स से। मोड का मतलब क्या है? Mode of winding up, different modes यानी वाइंडिंग अप के अलग-अलग method. Modes of winding up, तो ब्रॉडली हम इन्हें दो पार्ट में, दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक को हम बोल रहे हैं कंपलसरी वाइंडिंग अप, एक को हम बोल रहे हैं कंपलसरी वाइंडिंग अप, ठीक है, या इसे बोल देते हैं आप that is winding up by the court. इसे हम क्या बोलते हैं? Winding up by the court. और दूसरी टाइप की व-, अ, जो वाइंडिंग अप है उसे हम बोलेंगे voluntary winding up, voluntary winding up. और वॉलेंटरी वाइंडिंग अप पर भी को भी हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। वॉलेंटरी वाइंडिंग अप को भी यहाँ पर हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर रहे हैं। आप बात को ध्यान से सुनेंगे। एक को हम बोलेंगे members, members voluntary winding up और दूसरे को हम बोलेंगे क्रेडिटर्स वॉलंटरी वाइंडिंग अप। तो हमें इन तीनों मेथड पर एक्सपर्टीज करनी है। और वाइंडिंग अप के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो सबसे पहले आदमी को क्लियर कर लेना चाहिए, आइए हम उसी कंसेप्ट से शुरुआत कर रहे हैं। शाबाश। ये जो कैटेगराइजेशन मैंने की है, ये जो क्लासिफिकेशन मैंने की है, मोड्स ऑफ वाइंडिंग अप बताई हैं, ये है सेक्शन 425।
वाइंडिंग अप के कंपनीज एक्ट का बहुत बड़ा पार्ट वाइंडिंग अप से ही रिलेटेड है। आप इस चीज को ध्यान में रखना कि कंपनी लॉ का बहुत बड़ा पार्ट वाइंडिंग अप से रिलेटेड है। एक बार आप इन सब कंटेंट्स को खत्म कर लीजिए, फिर मैं एक एक सेक्शन को फटाफट आपको दोबारा से भी रिवाइज करवाऊंगा। अभी हम रैंडम बेसिस पे सेक्शंस कर रहे हैं, अभी हम कंसेप्ट वाइज कर रहे हैं, चल रहे हैं, सेक्शन वाइज नहीं चल रहे। अगर मैं सेक्शन वाइज चलूंगा तो कंसेप्ट क्लियर करना मुश्किल हो जाएगा, इसीलिए मैं कंसेप्ट वाइज चल रहा हूं। लेकिन बाद में हम एक एक सेक्शन को भी ध्यान से रिवाइज करेंगे लेटर ऑन बाद में। और यहाँ कोई भी आपको डाउट है तो अपने डाउट को आपने अपने तक नहीं रखना। I am working day and night for you, right बेटा। कोई भी डाउट आपका नहीं होना चाहिए वाइंडिंग अप के कंसेप्ट पर, ठीक है। बहुत खतरनाक तरीके से हमने वाइंडिंग अप को करना है। और वाइंडिंग अप को फर्दर हम मोड्स सीखने के बाद, there are different modes, these are different modes, और धीरे-धीरे समझ में हमें आएगा कि इन तीनों में क्या डिफरेंशिएशन है। धीरे-धीरे हम सब बातों को समझ जाएंगे, एकदम से समझ में नहीं आएंगी। अब वाइंडिंग अप को आगे ले जाने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट क्या है, कॉन्ट्रीब्यूटरी। सेक्शन 428 में हमें क्या सीखना है, कॉन्ट्रीब्यूटरी। 428, सॉरी 38 नहीं 28। चलिए लिखिए मीनिंग ऑफ कॉन्ट्रीब्यूटरी। कॉन्ट्रीब्यूटरी मतलब जो कंट्रीब्यूशन करता है, कॉन्ट्रीब्यूटरी, कॉन्ट्रीब्यूटरी, ठीक है। यानी जब कंपनी वाइंड अप होती है, वाइंडिंग अप के टाइम पर कंपनी के सभी एसेट्स को और सभी लाइबिलिटीज को लिक्विडेट किया जाता है। यानी सभी एसेट्स को मनी में और सभी लाइबिलिटीज को मनी में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है। तो जो जो लोग एसेट्स के साथ कॉन्ट्री करेंगे, कंट्रीब्यूशन करेंगे for the payment of loan to the creditors, तो उन्हें हम क्या बोलेंगे, कंट्रीब्यूटरी बोलेंगे। यानी जिन जिन लोगों ने एसेट्स के साथ पैसे मिलाने हैं, कंट्रीब्यूशन करना है to discharge the liabilities of the company at the time of winding up of the company, तो उसे हम क्या कहेंगे, कंट्रीब्यूट करें, कंट्रीब्यूटरी कहेंगे। आइए लॉ के अकॉर्डिंग इस, अ, टर्म को हम यहाँ नोट डाउन भी करेंगे। शाबाश। चलिए आप बात को यहाँ पर, अ, नोट करेंगे। द टर्म कॉन्ट्रीब्यूटरी, आइए पहले इस टर्म को ही समझें। द टर्म कॉन्ट्रीब्यूटरी, Means every person, हर वो आदमी, एवरी पर्सन कहते हैं जी every person liable to contribute, liable to contribute, कहाँ कंट्रीब्यूट करेगा और क्यों करेगा, ये दो बातें आपको इसमें डेफिनेशन में लिखनी है। The term contributory means every person liable to contribute to the assets, every person liable to contribute to the assets of the company. अब कहाँ का करना है? To the assets of the company. ठीक है बेटा, अब वो कौन-कौन होंगे वो लोग, वो हम, अ, सीखेंगे यहाँ पर बेटा। तो आइए एक बारी ध्यान से सुनिए बात। The term contributory means every person liable to contribute to the assets of the company in the event of, in the event of its being wound up, in the event of its being wound up. ठीक है, एवरी पर्सन कहते हैं जी इट ऑल्सो इंक्लूड, और इनमें आप किन किन को और इंक्लूड करेंगे। ठीक है, आइए ध्यान से बात को समझिए। इट ऑल्सो इंक्लूड, क्या क्या और इसमें इंक्लूड होंगे। ठीक है, आइए number first, holder of, holder of any shares which are fully paid up. ठीक है, ये बात समझने की है, यहाँ पे समझने की है कि फुली पेड अप शेयर्स कैसे लाइबल हो सकते हैं। हो सकता है उन्होंने शेयर्स पे गारंटी दी हो, इसलिए वो लाइबल हो सकते हैं। Alleged contributory, alleged contributory for the purpose of, for the purpose of proceeding, prior to, prior मतलब पहले, to final determination, final determination of persons who are to be, who are to be deemed as contributories, deemed as contributories. तो दो लोग हैं, दो लोगों को इसमें हम इंक्लूड करेंगे। Means every person liable to contribute to the assets of the company. देखो बेटा, शाबाश, ध्यान से समझो बेटा। अब जब कंपनी वाइंड अप होने जा रही है तो इसकी बैलेंस शीट देखी जाएगी। यहाँ कंपनी के एसेट्स हैं, ये कंपनी के कैपिटल है और ये कंपनी के, ये कंपनी के लोन है, डेप्ट है, ये कंपनी के लोन है। अब इन लोन्स की पेमेंट करनी है तो एसेट्स को रियलाइज किया जाएगा, एसेट्स को बेचा जाएगा। मान लीजिए लोन्स हैं 100 करोड़ के, एसेट है हमारे पास 70 करोड़, ठीक है, एसेट्स हमारे पास कितने हैं, 70 करोड़। अब हम ये देखेंगे कि इस कैपिटल में से अनपेड है कोई? आप कहेंगे जी अनपेड तो कोई नहीं है। लोन है 100 करोड़ के, एसेट है 70 करोड़ के, कोई भी अनपेड कैपिटल नहीं है। हम चेक करेंगे। फिर हम ये चेक करेंगे कि जो, अ, कैपिटल फुली पेड अप है, क्या इनका कोई, अ, लाइबिलिटी बनती है, हम चेक करेंगे। तो इसमें दो तरह के लोगों को इंक्लूड करेंगे। अगर शेयर पार्टली पेड अप है फिर तो इन्हें एसेट्स के साथ कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा। मान लीजिए 100 करोड़ के लोन हैं और 20 करोड़ की कैपिटल, 20 करोड़ की कैपिटल, अ, अभी अनपेड है, तो 20 करोड़ की कैपिटल यहाँ आके जुड़ जाएगी तो कितने हो जाएँगे, 90 करोड़। तो ये तो फर्स्ट लाइन में कवर हो गए कि कंट्रीब्यूटरी की फर्स्ट लाइन में कवर हो गए। आपने जो फर्स्ट लाइन लिखी, अगर मान लीजिए अनपेड हैं तो कंट्रीब्यूटरी कौन है? The term contributory means every person liable to contribute to the assets of the company. यानी जो भी, अ, कंट्रीब्यूशन के लिए लाइबल है उसे हम, अ, स-, सबको कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूटरी की डेफिनेशन में इंक्लूड कर लेंगे। कह रहा है जी इट ऑल्सो इंक्लूड, ठीक है, किन लोगों को जो अ, जो आप सोचते हो कि इन लोगों को कंट्रीब्यूटरी नहीं माना जा सकता, कहते हैं इनको भी हो सकता है कि कंट्रीब्यूटरी हो जाए। Holder of any shares which are fully paid up. Alleged contributory, alleged का मतलब इसके ऊपर कंट्रीब्यूटरी का एलिगेशन है। भाई कंपनी वाइंड अप हो रही है और आप कंट्रीब्यूटरी बन रहे हैं, ये तो आपके ऊपर, आपके लिए ये तो बर्डन है ना, इसीलिए अलेज्ड वर्ड यूज किया कि जो भी एलेज्ड कंट्रीब्यूटरी हैं for the purpose of proceeding prior to the final determination. भाई इससे पहले कि हम फाइनल डिटरमाइन करें कि किस किस पर्सन का ऑब्लिगेशन हो सकता है, तो उससे पहले एक हम रफ लिस्ट बनाएँगे और जो रफ लिस्ट बनेगी उसे बोलेंगे एलेज्ड कंट्रीब्यूटरी। ठीक है बेटा, alleged contributory for the purpose of proceeding prior to the final determination of persons who are who are to be deemed as contributories. Further, further अगर हम सेक्शन 428 को शाबाश आगे हम फर्दर लेके चलें, ठीक है, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नोट लिखिए, सेक्शन 428 को आइसोलेशन में नहीं पढ़ना, ठीक है, लिखो रीड सेक्शन 428 विद सेक्शन 467। आपको सेक्शन 428 को आप कंट्रीब्यूटरी का मीनिंग कर रहे हैं, कंट्रीब्यूटरी का कंसेप्ट कर रहे हैं, लेकिन आपको सेक्शन 428 को आइसोलेशन में नहीं पढ़ना। सेक्शन 428 के साथ हमेशा हमेशा आपको 467 को भी अच्छे से करना है। आइए हम सेक्शन 467 को भी अच्छे से करेंगे कि सेक्शन 467 क्या कह रहा है। आइए बेटा नेक्स्ट पेज पर हम फर्दर काम करेंगे, ठीक है। और सेक्शन 467 के कंसेप्ट को आप एक हेडिंग भी दे सकते हैं, 467। सेक्शन 467 के कंसेप्ट को आप एक, अ, हेडिंग भी दे सकते हैं। तो हेडिंग क्या है? List A, list A and list B, list A list B of contributories, यानी दो लिस्ट बनेंगी, एक को बोलेंगे लिस्ट ए और दूसरे को बोलेंगे list B, list A and list B of contributories. आइए सेक्शन 467 को हम समझें एक बारी क्या कहता है। Section 467, section 467 empowers, empowers the court, to settle a list of contributories. अब लास्ट में सेटलमेंट कौन करेगा, कौन सुनिश्चित करेगा कि कौन कंट्रीब्यूटरी माना जाए या कौन कंट्रीब्यूटरी की डेफिनेशन में ना माना जाए। तो इसके लिए एक लिस्ट ऑफ कंट्रीब्यूटरीज बनाई जाएगी। Section 467 empowers the court to settle a list of contributories after making the after making the winding up order. शाबाश, आइए हम इस चीज को अच्छे से करेंगे। तो क्या लाइन में, फर्स्ट लाइन में आपने क्या लिखा, सेक्शन 467 एम्पावर्स द कोर्ट। कोर्ट मतलब कौन सा कोर्ट, जो जिसके यहाँ वाइंडिंग अप का डिसीजन हो रहा है, to settle a list of contributories. जो वाइंडिंग अप करवा रहा है तो वो कंट्रीब्यूटरीज की लिस्ट को सेटल करेगा after making the winding up order. Winding up order जिसने किया है वो कोर्ट कंट्रीब्यूटरीज की लिस्ट को सेटल करेगा। यहाँ पे कोर्ट का एक ड्यूटी है, कोर्ट की ड्यूटी क्या है, the court shall distinguish, the court shall distinguish, court अंतर करेगा, किस चीज में अंतर करेगा, between persons, between persons who are contributories in their own right and those who are contributories who are contributories as being representatives of others. Accordingly, ठीक है, इसमें दो तरह के लोगों को छांट लिया जाएगा, जो कंट्रीब्यूटरी, जो अपनी कैपेसिटी में कंट्रीब्यूटरी हैं या जो ऐसे लोगों के रिप्रेजेंटेटिव हैं जो कंट्रीब्यूटरीज हो सकते थे। Accordingly the liquidator, accordingly the liquidator, शाबाश, ध्यान से आपने समझना है, prepare two lists, two lists of contributories, two list of contributories as under. तो पहले लिस्ट ए, हम क्या बोलेंगे इसे, लिस्ट ए, ठीक है, कॉन्ट्रीब्यूटरीज ब्रैकेट में लिख लीजिए किसकी लिस्ट है ये, कॉन्ट्रीब्यूटरीज के। अब लिस्ट ए की कॉन्ट्रीब्यूटरीज कौन-कौन है? List A contains the name of, तो लिस्ट ए वाले कौन से हैं, the names of present members. ध्यान दीजिए, जो प्रेजेंट मेंबर्स हैं वो लिस्ट ए में आएँगे ऑफ द कंपनी, उन्हें list A of list A contributory माना जाएगा। That is members, इसका मतलब क्या है, मेंबर्स हुज नेम अपीयर्स, इसका मतलब क्या है, members whose name appears in the register of members, whose name appears in the register of members. As on the date of as on the date of commencement of winding up. भाई वाइंडिंग अप की जो डेट है उस दिन रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में जिन जिन का नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर्स जिन जिन का नाम दिखा रहा था उसे हम लिस्ट ए ऑफ कॉन्ट्रीब्यूटरी मान लेंगे। अब सेकंड लिखेंगे बेटा लिस्ट बी, लिस्ट बी और ब्रैकेट में लिख लीजिए किसकी लिस्ट है, लिस्ट बी कॉन्ट्रीब्यूटरीज। शाबाश। List B contains the name of past members, the names of past members of the company, यानी जिनकी मेंबरशिप, पास्ट मेंबर्स कौन है, जिनकी मेंबरशिप, मेंबरशिप सीज हो चुकी है, यानी जो अभी वाइंडिंग अप की डेट पर रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में नहीं है, पहले हुआ करते थे। कितनी पहले, अब यहां सवाल है कितनी पहले। Past members of the company, इसका मतलब है that is members who ceased to be members, members who ceased to be members within 1 year, within 1 year preceding, within 1 year preceding the commencement of winding up of the company, preceding the commencement of winding up, commencement of winding up of the company. ठीक है, क्या मतलब है इस बात का?
ठीक है, this is date of incorporation. आइए इस चीज को समझाता हूँ, लिस्ट बी ऑफ कॉन्ट्रीब्यूटरी को समझाता हूँ। This is the date of incorporation of the company and this is the date of dissolution of the company. और इन बिटवीन यहाँ पर मान लीजिए वाइंडिंग अप स्टार्ट हुई है, यहाँ पर वाइंडिंग अप स्टार्ट हुई है और ये प्रोसेस है, ये वाइंडिंग अप का प्रोसेस है, यहाँ से यहाँ तक वाइंडिंग अप का ये प्रोसेस चलेगा, ठीक है। और यहाँ ये क्या है, date of winding up, winding up, और यहाँ पे जो आपने मार्क किया ये है date of commencement, date of commencement. Commencement का मतलब यहाँ से वाइंडिंग अप शुरू हुई, डेट ऑफ कमेंसमेंट, ठीक है। और ये क्या है, date, date 1 year prior to the date of commencement of winding up. तो ध्यान से आप पढ़ेंगे इन लिस्ट बी ओ के कंट्रीब्यूटरी को। आइए एक बार हम दोबारा पढ़ेंगे। List B contains the names of the past members, यानी पास्ट मेंबर्स के नेम कंटेन करते हैं ऑफ द कंपनी, ठीक है। और that is members who ceased to be members within 1 year preceding the commencement of winding up of the company, ठीक है, preceding the commencement of winding up of the company. आइए इस चीज को हमने डायग्राम में यहाँ लिखा है। देखिए जी, यहाँ कंपनी डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन हुई, यहाँ से वाइंडिंग अप स्टार्ट होता है और यहाँ डेट ऑफ डिसोल्यूशन है। वाइंडिंग अप जब स्टार्ट हुआ उससे एक साल पहले ये date 1 year prior to the date of commencement of winding up, ठीक है, आप ध्यान से इस चीज को नोट कर लेंगे यहाँ पर बेटा।
तो इस दौरान ये जो रेड पीरियड शो हो रहा है यहाँ पे, ये रेड जो शेडेड एरिया है, यहाँ पे जो पास्ट मेंबर्स थे वो लिस्ट बी के कंट्रीब्यूटरीज मान लिए जाएँगे। जो रेड शेडेड एरिया है, ये जो एक साल का पीरियड ऑफ वन ईयर, ये क्या है? पीरियड ऑफ वन ईयर, इस लास्ट एक साल के दौरान जो भी पर्सन्स कंपनी के, जो भी पर्सन कंपनी के मेंबर्स थे उन्हें लिस्ट बी ऑफ कंट्रीब्यूटरीज मान लिया जाएगा, लिस्ट बी ऑफ कंट्रीब्यूटरीज मान लिया जाएगा बेटा। आइए बेटा, ये हमने पढ़ा अब तक बेटा क्या आज के इस सेशन में। आइए आज के इस सेशन को यहाँ तक एक बारी हम रिवाइज कर लें। आज सेक्शन 425 से हमने बात शुरुआत की थी। सेक्शन 425 क्या कहता है? Modes of winding up. There are primarily two modes of winding up. एक कहता है जी compulsorily winding up, that is winding up by the court, और दूसरी है जी voluntarily winding up. Voluntarily winding up भी दो तरह की हो सकती है। एक को बोलेंगे मेंबर्स वॉलंटरली वाइंडिंग अप और दूसरे को बोलेंगे creditors voluntarily winding up. Section 428, ठीक है, और वाइंडिंग अप की हम शुरुआत कर रहे हैं तो कॉन्ट्रीब्यूटरी के कंसेप्ट से हम शुरुआत करेंगे। The term contributory means every person liable to contribute to the assets. जो कंट्रीब्यूट, जो एसेट्स के साथ कंट्रीब्यूट करेंगे, एसेट्स और कंट्रीब्यूटरी का पैसा मिलाकर क्या होगा, उस पैसे से आउटसाइड लाइबिलिटीज को पे किया जाएगा। समझ गए बात? ये बात को हमने यहाँ पर अच्छे से समझा, ठीक है। तो और इसमें दो लोगों को इंक्लूड करेंगे, holder of any shares which are fully paid up, यानी holders of any shares which are fully paid up, और दूसरा alleged contributory for the purpose of proceeding prior to the final determination of persons, यानी जिन पर कंट्रीब्यूटरी होने का इल्जाम है उन सब की लिस्ट बना लेंगे और फिर फाइनल डिटर्मिनेशन करेंगे। और फाइनल डिटर्मिनेशन करने से जिन लोगों से पहले फाइनल डिटर्मिनेशन करने के बाद जो लोग, जिन लोगों की छटनी करी है उन्हें तो हम बोलेंगे कंट्रीब्यूटरी, और फाइनल लिस्ट बनाने से पहले जिन लोगों की छटनी करी है उन्हें बोलेंगे अलेज्ड कंट्रीब्यूटरीज। उन्हें हम क्या बोलेंगे बेटा? अलेज्ड कंट्रीब्यूटरीज। ये सेक्शन हमने शाबाश, अ, 428 हमने यहाँ पर अच्छे से डिस्कस कर लिया है। और आइए अब हम इस कंसेप्ट को और फर्दर अगर हम लेके चलें तो यहाँ पे 467 सेक्शन हम कर सकते हैं। तो always read, read always section 467, read with 428। तो रीड विद 428।
अब 420 467 क्या कहता है, इसको आप अगर हेडिंग देना चाहें तो एक हेडिंग भी दे सकते हैं, list A and list B of contributories. Section 467 court को ये एम्पावर करता है, क्या एम्पावर करता है, settle a list of contributories. जब कोर्ट वाइंडिंग अप ऑर्डर देगा तो कॉन्ट्रीब्यूटरीज की लिस्ट को सेटल करेगा। कब करेगा? After making the winding up order. Court एक कोर्ट कॉन्ट्रीब्यूटरीज की लिस्ट को सेटल करेगा, कब करेगा? जब वो, अ, कॉन्ट्रीब्यूटरीज की लिस्ट को सेटल कर लेगा। Court shall distinguish between persons who are contributories in their own right. Court differentiate करेगा, डिस्टिंग्विश करेगा, अंतर करेगा, ठीक है, जो कंट्रीब्यूटरीज उनके अपने अधिकारों के चलते कंट्रीब्यूटरीज हैं या जो रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ कंट्रीब्यूटरीज हैं। तो हम इस, इस बात को हम, अ, सही तरीके से समझें तो we can prepare list A contributories और list B contributories. List A contributories कौन से होते हैं? List A contains the names present members of the company, that is members whose names appear in the register of members at the date of winding up, ठीक है। और दूसरी है list B contributories. List B contains the names of the past members. अब पास्ट मेंबर कौन से? Who cease to be member within 1 year preceding the commencement of winding up of the company. यानी winding up of company, winding up का कमेंसमेंट, वाइंडिंग अप का कमेंसमेंट कहाँ से हो रहा है? वाइंडिंग अप का कमेंसमेंट इस, अ, डेट से हो रहा है, ठीक है। आप बात को ध्यान से समझना बेटा। वाइंडिंग अप का कमेंसमेंट इस डेट से हो रहा है, तो इस डेट से पहले जो एक साल का पीरियड है, ये यहाँ जो हमने लिखा, इस डेट से पहले जो एक साल का पीरियड है, पीरियड ऑफ 1 ईयर, ठीक है बेटा, इसके दौरान इस पीरियड में जो जो लोग, अ, जिनकी मेंबरशिप सीज हुई है उन सबको लिस्ट बी ऑफ कंट्रीब्यूटरीज मान लिया जाएगा। आइए अब हम क्या करेंगे, हम इन सब की लाइबिलिटीज को एनालिसिस करेंगे। Liabilities, persons liable as contributories. आइए तो यहाँ different provisions of companies act, और यार ये बात मैं बता दूँ आपको, ये जो सेक्शंस हम डिस्कस कर रहे हैं बेटा, ये 1956 के सेक्शंस हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जो है ना, ये जो सेक्शंस हैं ये कंपनीज एक्ट 1956 के अकॉर्डिंग हम कर रहे हैं। कंपनीज एक्ट 2013 के अभी सेक्शंस जो हैं वो नोटिफाइड नहीं हुए हैं। चलिए अब हम लाइबिलिटीज का एनालिसिस करेंगे, पर्संस लाइबल एज कंट्रीब्यूटरीज। आइए तो हम यहाँ पे एक हेडिंग डालेंगे, पर्संस लाइबल एज कंट्रीब्यूटरीज।
person liable as contributories. जो पर्सन कॉन्ट्रीब्यूटरीज की तरह लाइबल हैं। आइए हम एक लिस्ट बनाएँगे ऐसे लोगों की। The following persons shall be liable. The following persons shall be liable as contributories as contributories on the winding up of a company, on the winding up of the company. Winding up of the company. आइए डिफरेंट लोगों की लाइबिलिटी को हम असेस करेंगे। शाबाश बेटा। फर्स्ट पॉइंट हम करेंगे इसमें प्रेजेंट मेंबर। सबसे पहले पकड़ेंगे किसे? जो प्रेजेंट मेंबर्स हैं। आइए डिफरेंट टाइप्स ऑफ पर्संस की लाइबिलिटी को असेस करेंगे। The liability of present member is primary. समझ लो ध्यान से, प्राइमरी क्यों बोल रहे हैं इसे? सबसे पहले हम इसी ही पकड़ेंगे। प्राइमरी एंड एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट मतलब कंप्लीट लाइबिलिटी इसकी है। अगर इसका कुछ पैसा बकाया है तो सबसे पहले पैसे इसी से लेंगे। He is included, he is included in list A. He is included in list A of contributories. ये बात ऊपर भी हम समझ के आए हैं। He cannot escape, he cannot escape from his liability, from his liability. ये अपनी लाइबिलिटी से किसी भी तरीके से बचकर नहीं जा सकता। On the ground, that the allotment of shares, allotment of shares to him was void. अगर वाइंडिंग अप के, वाइंडिंग अप के टाइम जो मेंबर्स रजिस्टर है और उस रजिस्टर ऑफ मेंबर में जिस जिस माई के लाल का नाम एज मेंबर लिखा है उसकी लायबिलिटी जी एब्सोल्यूट है। उस वक्त वो पर्सन ये साबित करना चाहे कि जी मेरा तो अलॉटमेंट ही वॉइड था, मैं तो ढंग से अलॉटमेंट ही नहीं हुआ, यदि आपका नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर में एंटर है और कंपनी का वाइंडिंग अप ऑर्डर हुआ है तो आप अपनी लायबिलिटी से बच नहीं सकते, आपकी एब्सोल्यूट लायबिलिटी मान ली जाएगी। ये चीज हमने यहाँ पर पढ़ी और इसका सेकंड पॉइंट हम पढ़ेंगे, पास्ट मेंबर्स की लायबिलिटी को हम असेस कर रहे हैं। तो लिस्ट ए और लिस्ट बी बनाई हमने, पास्ट मेंबर्स। आइए तो नोट करेंगे, the liability of past members, ध्यान से आप बात को नोट करेंगे। The liability of past members is secondary. तो प्राइमरी लायबिलिटी प्रेजेंट मेंबर की है और सेकेंडरी लायबिलिटी पास्ट मेंबर की है। यानी इस बात का मतलब क्या है, प्राइमरी लायबिलिटी और सेकेंडरी लायबिलिटी का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि पहले पैसा प्राइमरी लायबिलिटी जिनकी है उनसे मंगवाएँगे, उनसे पैसा मंगवाने के बाद फिर चेक करेंगे कि कितना पैसा और चाहिए। हो सकता है कि और पैसे की आवश्यकता ना पड़े, हो सकता है कि पड़े। तो पहले प्राइमरी लिस्ट से पैसा मंगवाएँगे और बाद में फिर असेस होगा कि कितना पैसा और चाहिए, और और पैसा अगर चाहिए तो फिर सेकेंडरी लिस्ट से पैसा मंगवाएँगे। The liability of past members is secondary and arises only and arises only, शाबाश, आप ध्यान से मेरी बात को यहां समझेंगे। The liability of past members is secondary and arises only, कब अराइज होती है आपको ये बात ध्यान से सुननी होगी। शाबाश। प्राइमरी लायबिलिटी अगर सक्सेसफुल नहीं होती है उसी केस में शाबाश सेकेंडरी लायबिलिटी अराइज होती है। तो आप कैसे लिखेंगे इस बात को, liability of past members is secondary and arises only when it appears, इस तरह से लिखिए, when it appears When it appears to the court, ठीक है, that the present members, present members are unable to satisfy the amount required, amount required to discharge all liabilities. शाबाश। अब यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट नोट हम लिखेंगे regarding liability of past members. शाबाश, लिखिए, a past member, a past member shall not be liable, shall not be liable, a past member shall not be liable to contribute in the following cases, in the following cases. आइए हम वो सब केसेस नोट करें जब एक पास्ट मेंबर लाइबल नहीं है, ठीक है। और सबसे important point, if he has ceased, वो पास्ट मेंबर है, इसका मतलब उसकी, अ, मेंबरशिप सीज हो चुकी है, तभी तो वो पास्ट मेंबर है ना। If he has ceased to be member, to be member for 1 year or upwards, 1 year of upwards before the, before the commencement of winding up, भाई वो ये साबित कर दे, वो ये साबित कर दे कि वो यहाँ उसकी मेंबरशिप सीज हुई है, ठीक है। इस एरिया को मैं यहाँ पर ग्रीन कर देता हूं, आप ध्यान से सुनिए, ठीक है। इस एरिया को मैंने ग्रीन कर दिया। वो ये बात साबित कर दे कि मेरी मेंबरशिप ग्रीन एरिया में सीज हुई है, ठीक है। अगर वो ये साबित कर देगा कि मेंबरशिप ग्रीन एरिया में सीज हुई है तो वो कॉन्ट्रीब्यूटरी नहीं माना जाएगा। इस चीज पे आप ध्यान देंगे तो वो कॉन्ट्रीब्यूटरी नहीं माना जाएगा। If he has ceased to be member for 1 year और अपवर्ड्स, अपवर्ड का मतलब बताया जो ग्रीन एरिया दिखाया, before the commencement of the winding up, क्या सीज, क्या वो, अ, साबित कर दे तो हम उसे नहीं मानेंगे लाइबल। तो दूसरी चीज आप लिखिए, in respect of any डेप्ट, in respect of any डेप्ट और लायबिलिटी of the company, of the company, ठीक है, आप शाबाश समझिए। अब हम किसी पर्टिकुलर डेप्ट की या लायबिलिटी की बात कर रहे हैं। Company contracted after he ceased to be member. आइए इस बात को भी यहां हम समझते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, कमेंसमेंट ऑफ वाइंडिंग अप, यहां से कमेंसमेंट ऑफ वाइंडिंग अप, यहां से वाइंडिंग अप शुरू होती है, कमेंस होती है, और ये है one year, one year before commencement of winding up, 1 year before commencement of winding up. अब मान लीजिए एक पर्सन इस पीरियड में यहां मेंबरशिप सीज हुई, ठीक है, तो यहां मेंबरशिप सीज हुई इस डेट पर, और कंपनी ने यहां कोई, ठीक है, कॉन्ट्रैक्टेड अ डेप्ट, और यहां पर कंपनी ने एक नया लोन लिया, ठीक है, तो हालाँकि, हालाँकि मेंबरशिप सीज पिछले एक साल में हुई है, लेकिन वो मेंबर इस डेप्ट के लिए लाइबल नहीं होगा जो डेप्ट कंपनी ने उसकी मेंबरशिप सीज होने के बाद कॉन्ट्रैक्ट किया है। ठीक है, तो इसी चीज को बेटा मैंने यहाँ पे समझाया। जो डेप्ट मेंबर की, मेंबर की, अ, कंट्रीब्यूटरी की या अलेज्ड कंट्रीब्यूटरी की आप कह सकते हैं, मेंबरशिप सीज होने के बाद कंपनी ने कॉन्ट्रैक्ट किया है, तो पास्ट मेंबर उस डेप्ट के लिए लाइबल नहीं हो सकता। आइए इसका एक पॉइंट और रह गया, कब पास्ट मेंबर लाइबल होगा। आइए थर्ड पॉइंट लिखिए, तीसरा important point, unless it appears to the court that, to the court that the present members, present members, ठीक है, are unable, present members unable हैं, ठीक है, किस चीज के लिए अनेबल हैं, टू सेटिस्फाई, ठीक है, to satisfy, unable to satisfy the amount required, amount required to discharge the liability, discharge the liabilities. तो आइए बच्चों, हम क्या कर रहे हैं, हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंट्रीब्यूटरीज की लायबिलिटी को असेस कर रहे हैं कि कैसे कैसे और कब कब वो लाइबल होंगे। अभी एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हम फर्दर इस कंसेप्ट को आगे बढ़ाएँगे। शाबाश।